तो आईए आज आप लोग को फीर एक रेस्पी लेके आई हूं जो बहुत तेश्टी और बहुत हैल देली है इनास्ते की रेस्पी है तो देखिए मेरे पास यह सुगा का बचा हुआ चावल है जो बॉइल करके चावल बनाते हैं खाने के लिए वहीं चावल बच गया था मैं कि मैंने सोचा इसको फ्राइट रैस में आगे खाएंगे मगर मैंने सोचा नहीं चलो कुछ आज अलग बना के दिखाते हैं अप लोग को भी र हम लोग भी खाते हैं कुछ आलग तो इस तरह से मैंने चावल को ले लिया था दो कटोरी नाप करके ये 2 कटोरी ही चावल है इस थरह से आप लोग भी अगर बसता ये चावल तो उसका उपयोग कर सकते हैं विल्कुल अच्छे तरीके से चावल खपत हो जाएगा यानि आप लोग का ये चावल परफ़ेक्ट अच्छे से नास्ते में यूज हो जाएगा तो इस तरह से मैंने दो कटोरी चावल लिया था उसमें एक कटोरी भर करके दही डाला और एक कटोरी ही बेसन डाली हूं और डाल करके इसको ग्राइंड करूंगी अच्छे से तो देखिए एकदम जादे पतला नहीं करना है थोड बट्टे से कूट दूँगी और मेरा कूट गया है अब इसके अंदर में डाल रहे हूं दो चमबच माल लेजिए जो टेबल स्पून होता उस चमबच से दो चमबच सूजी इसमें सूजी और भी आप डाल सकते उसे और अच्छा बनेगा मैंने सूजी थोड़ा कम रखा है तो इस तरह से में डाल के इसको रख दी हूं अब इसके अंदर में डालूँगी अपना जो अदरक और मेशी का पेश्ट है इसको डाल दूँगी क्योंकि इससे से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है इसके अंदर में डालूँगी थोड़ा सा और मसाले उपर से तो द तो इस तरह से मैं बना ली और इसके अंदर मुझे पानी कम लगा क्योंकि सूजी पानी लेता है तो इसके लिए मैं थोड़ा और पानी डाली इसमें एक से टेर्श मुतबख़ोरी पानी मैं डाल दिया पतला से बना लिया गोल एकदम पतला भी नहीं करना है एकदम रणिंग लगा के बना सकते हैं विल्कुल अच्छे से बन जाएगा तो इस तरह से मैं पले ट्राई कर रहे हूं पेपर लगाने का तो दिखा मुझे नहीं लग रहा है फिर इसको मैं कटिंग करके फिर बीच में फैला ले इसके अंदर मैं डालूंगे मीठा सोडा आपके पास मीठा नहीं करना इतना ही पतला परफेक्ट है इस तरह से बनाएगा ट्राई कीजिएगा बहुत अच्छा आपका नास्ता हेल्दी सा बनेगा और आप इसको सुगर साम जिस टाइम भी बनाना चाहिए बना सकते हैं चावल अगर आपके पास बचता है तो इसका ब्योग करिए आपना ये ठाली का जो बना के रखी हूं इसको डाल गरके इसको फका लूगे अब से चौड़ दूंगी 30 Although, now then 20 дал तो देखिए, अब मेरा परफेक्ट हो गया, इसके लिए मैं अपना देख रहे हूँ, ट्राइक चेक कर रहे हैं कि मितलब हो गया की नहीं, तो मैंने देखा इसमें नहीं चिपक रहा था, इसके बाद मैंने थाली से बाहर देखे परफेक्ट किदम ठंडा हो जाने, तभी इस जरूर सास्क्राइब किजिए, ताकि वीडियो आप लोग के पास मेरा पहुचे और नोटविकेशन के सास्क्राइब करिए, ताकि जल्दी से वीडियो पहुच ज продолж झाए, तो देखि- इस तरह से पतला पतलऌ मैं काट ले रह हूँ, इस तरह से पतला पतला काटिना मेरा थ पाइन डाल एक चम्मज बर चमब जीरा ले चावलवाला युटेस्ट के लिए आप कोई भी मसाला यूच कर सकते मैगी मसाला सबजी मसाला से इसका टेस्ट और अच्छा आता है पहले मैंने साधा बनाया फिर इसको फ्राई करते समय ही इसमें मसाला डाले हूँ तो मेरा रेडी हो गया अगर इसको और सोच रहे हैं कि और थोड़ा सा कुरकुरा बने तो थोड़ा इसको मीडियम आज पर और भूनना चाहिए तो और कुरकुरा बनेगा मुझे इतना कुरकुरा नहीं करना था इधर हमारी हरी चटनी है जो कि यह पूद्वी ने और धनिया की कई बार आप लोग को चटनी की रेसिपी दिखा चुकी हूँ मेरे चैनल पर है इस तरह से टोमेटो केचप चटनी और यह रहा हमारा चावल का नास्ता आप इसको जो नाम देना है नाम दे सकते हैं परफेक्ट है और इस तरह से बनाए सुबा का नास्ता साम का नास्ता जिस तरह से खाना आप चावल का उपयोग आराम से कर सकते हैं इस कर दो